मैं यहाँ पे आता हूँ और लिखता हूँ लोकल होस्ट, और ये चीज़ें हमने पिछले चैप्टर में कर लिया था। तो आज के इस चैप्टर में हम लोग देखते हैं कि ये डेटा एजेक्स के थ्रू कैसे आएगा, ए जे ए एक्स, एजेक्स के थ्रू कैसे आएगा ये। तो सबसे पहले तो ये जो आया हुआ है PHP के थ्रू, मैं इसको डिलीट कर दूंगा। तो ये डेट, ये लाइन मैं डिलीट करता हूँ क्योंकि यहाँ पे PHP काम कर रहा है, और ये लाइन भी मैं डिलीट करता हूँ, यहाँ पे PHP का कोड लिखा गया है। ये है, यहाँ पे मैं नेम लिख देता हूँ, हार्ड कोड में कुछ नेम लिख देता हूँ, अमित। क्लास में लिख देता हूँ मैं बीसीए। और फिर मोबाइल नंबर में भी मैं कुछ भी लिख दूंगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस लिख दिया मैंने मोबाइल नंबर। और एक काम और करता हूँ कि आप अब देख लो ध्यान से, मैं यहाँ पे टी हेड लगाता हूँ। मैं टी हेड लिखा मैंने यहाँ पे, और इस हेड को कॉपी करके मैं पेस्ट कर दूंगा नीचे। क्यों कर रहा हूँ मैं ऐसा? क्योंकि कॉलम जो पार्ट है ना वो टेबल हेडर में आता है। टी हेड का मतलब है टेबल हेडर, टी हेड मतलब टेबल हेडर। तो ये वाला जो टी आर है टेबल का हेडर में आ रहा है। और फिर टी बॉडी टैग में नीचे शुरू करूंगा, टी बॉडी, इसको भी मैं कट कर रहा हूँ और आ जा रहा हूँ नीचे। तो एक इसमें आ जाएगा ये वाला हिस्सा, टी का बॉडी हो गया ना ये, तो ये टेबल बॉडी हो गया ये वाला हिस्सा। और यहाँ पे मैंने टेबल, यहाँ पे मैंने एक रो शुरू करके डमी डेटा ऐसे ही फिल कर दिया है। यहाँ पे हम जेएस के थ्रू लाएंगे, तो मैं जो है jquery का एजेक्स लाइब्रेरी यूज करूँगा। और उसके पहले मैं स्टूडेंट PHP के अंदर स्टूडेंट में आऊँगा, और यहाँ पे मैं अभी देखो आप रिटर्न कर रहा हूँ। अब मैं अभी रिटर्न नहीं करूँगा, समझ रहे हो बात। अब मैं क्या करूँगा, सिंपल आऊँगा नीचे और मैं एजेक्स कॉल कर रहा हूँ यहाँ पे, सॉरी एजेक्स नहीं कॉल कर रहा हूँ, मैं फंक्शन यहाँ पे कॉल कर रहा हूँ ऐसे, और इसको डॉलर डेटा इक्वल टू ऐसे रख लूँगा, और फिर dollar student equal to जेसन इनकोड, जेसन इनकोड के अंदर मैं डाल दूंगा ये डेटा ऐसे इस तरह से। तो ये सभी डेटा को क्या करेगा, जेसन में इनकोड किया जाएगा। स्टूडेंट फंक्शन क्या करेगा, डेटा रिटर्न करके इसको देगा और फिर इसी डेटा को हम जेसन में इनकोड करेंगे जेसन फंक्शन के द्वारा, और जेसन इनकोड फंक्शन जो है डेटा स्टूडेंट में ट्रांसफर कर देगा। और फिर मैं क्या करूंगा, स्टूडेंट को प्रिंट कर दूंगा इस तरह से। अब मैं तीन लाइन लिखा, कमेंट करता हूँ तीनों लाइन। इतना मेरे को लिखने की नहीं जरूरत थी, मैं सीधा क्या करता, जेसन एनकोड लिखता और यहीं पे मैं फंक्शन कॉल कर देता, यहीं पे मैं कॉल कर दूंगा फंक्शन, शॉर्टकट तरीके से, सीधी सीधी बात है। तो एक लाइन में हमारा काम हो जाता, लेकिन मैंने तीन लाइन में यहाँ पे इसलिए लिखा था ताकि आपको समझ में आ सके, समझ में आ सके चीज़ें। अलग-अलग मैं वेरिएबल बना के स्टोर कर रहा हूँ, आप चाहो तो ये मेथड का भी इस्तेमाल कर सकते हो। मैं यही इस्तेमाल कर रहा हूँ। मैं देखता हूँ रन करके, तो पहले रन करूँ इसको, इससे पहले एच टी डॉक्स का मतलब क्या है, ये रूट फोल्डर, ये देखो आ रहा है यहाँ पे, यहाँ पे क्यों आ रहा है, क्योंकि हमने इंक्लूड किया है। क्या ये देखो यहाँ पे इंक्लूड किया है ना, इसी के वजह से वो प्रिंट हो रहा था। तो अब प्रिंट नहीं होगा, ये देख लो नहीं हो रहा है प्रिंट। तो स्टूडेंट वाला फाइल कहाँ पे है, PHP के अंदर स्टूडेंट डॉट PHP है। तो मैं भी क्या करूँगा कि slash P H P slash student dot P H P, तो ये देखो सारा डेटा यहाँ पे आ रहा है जेसन के फॉर्म में। हम इसी यूआरएल का एजेक्स के थ्रू रिक्वेस्ट करेंगे तो ये यूआरएल ये जेसन डेटा रिटर्न कर रहा है, तो हमारा एजेक्स यही जेसन डेटा रिसीव करेगा और फिर और फिर क्या करेगा मैं बता रहा हूँ। फिर इस टेबल में हम उसी जेसन डेटा को ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करेंगे और ऑब्जेक्ट वाले डेटा को हम यहाँ पे दिखा देंगे। मेरी बातों से समझ में आ नहीं रहा होगा, मैं करके दिखाता हूँ। तो मैं सबसे पहले J Q U E R Y jQuery C D N लिख के सर्च करता हूँ। पहला लिंक यहाँ पे आया रिलीज jQuery, मैं इसी पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे मिनीफाइड स्लिम, मैं अनमिनीफाइड या कंप्रेस पे क्लिक करता हूँ थ्री एक्स वाले पे, और ये लिखा रहा है यहाँ पे, मैं कॉपी करूँगा। एक यही वाला सी डी एन है, सी डी एन का पूरा नाम है कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क। मैं सी डी एन के बारे में आपको बताता हूँ कॉलेज में आके, आज सुबह बताता हूँ। मैं आऊँगा यहाँ पे और जस्ट टेबल के नीचे मैं इसको पेस्ट कर दिया, पूरा हो गया।
यहाँ पे बॉडी टैग मैं बंद कर देता हूँ ऐसे, और एच टी एम एल टैग भी बंद कर देते हैं अब ऐसे। क्या हो गया ये एच टी एम एल ऐसे। अब मैं कोड करूँगा इस jQuery के नीचे, लेकिन मेरा jQuery जो है प्रॉपर काम कर रहा है कि नहीं ये चेक करने के लिए मैं यहाँ डॉलर फिर D O C U document लिखूँ, सॉरी ऐसे नहीं लिखा जाएगा, स्क्रिप्ट टैग के अंदर लिखा जाएगा। तो ये ऑटोमेटिकली आ चुका है। ये वाला हिस्सा आप ना लिखो तो भी चलेगा, आपके एडिटर में यदि आप मैनुअली टाइप करते हो तो वो हिस्सा मत लिखना। अब मैं क्या करूँगा, डॉलर ब्रैकेट के अंदर D O C U document dot R E A D Y ready, ऐसे किया सेमीकोलन। अब इसी के अंदर लिखूंगा मैं F U N C T I N function, फिर कर पैरेंथेसिस ओपन क्लोज, फिर करली ब्रेसेस ओपन क्लोज, और फिर इस करली ब्रेसेस के अंदर आके एंटर मारना है। तो ऐसा हमें लिखना है यहाँ पे अभी। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं लिखता हूँ अलर्ट। अलर्ट मैंने लिख करके यहाँ पे लिख देता हूँ मैं डबल कोट में कुछ एच लिख दिया मैं। अब मैं रिलोड करता हूँ अपना पेज। जैसे पेज मैंने रिलोड किया ये अलर्ट में आ गया एच, हमारा चल रहा है, मतलब हमारा jQuery जो है इंक्लूड हो गया, प्रॉपर काम कर रहा है। मैं इसको डिलीट मारता हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे मैं गेट, मैं जावा स्क्रिप्ट में एक फंक्शन बनाता हूँ, तो फंक्शन फिर गेट स्टूडेंट नाम से या इस तरह से फंक्शन बन जाएगा। और इसी फंक्शन को मैं क्या करूँगा, इसके अंदर कॉल कर दूंगा। इस लाइन का मीनिंग मैं बता देता हूँ कि जैसे ही मैंने क्या किया, जैसे रिलोड मारा पेज को, तो टोटल पेज जब पूरा पूरी तरह से लोड हो जाए, पूरी तरह से लोड होने के बाद ही ये वाला फंक्शन काम करे। तो जैसे ही डॉक्यूमेंट हमारा जो पेज है पूरा रिलोड हो जाएगा तो उसके बाद ये रेडी वाला कॉल हो जाएगा, रेडी इवेंट कॉल हो जाएगा, रेडी कॉल होगा तो ये हमारा स्टूडेंट मेथड भी कॉल हो जाएगा। अब आप कहोगे रेडी होने में कितना टाइम लगता है, अब यहाँ पे कुछ कंटेंट ही नहीं है तो टाइम नहीं लग रहा है, बहुत हैवी पेज होता तो टाइम लगेगा, या इंटरनेट से डेटा आता तो। तो मैं सीधा लिखता हूँ, अब देखो dollar dot A J A X, Ajax हो गया सेमीकोलन। अब इसके अंदर ऐसे लिखना है आपको, इतना लिखने के बाद मारना है एंटर। मैं इसको ऐसे देता हूँ, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि एजेक्स बहुत शॉर्टली कोड लिखूँ, तो मैं टाइप लिखूंगा यहाँ पे और टाइप में लिख दूंगा गेट रिक्वेस्ट।
मतलब ये मेथड है गेट। अब गेट पोस्ट बताऊंगा मैं सुबह कॉलेज आके। और फिर यूआरएल, यूआरएल में हम क्या देते हैं, यूआरएल में हमको पूरा यूआरएल देना है। जैसे पूरा यूआरएल का मीन्स ये है कि लोकल होस्ट फिर PHP फिर स्टूडेंट, ये पूरा यूआरएल हम टाइप करते हैं तब डेटा आता है ना। तो मैं इतना सा कॉपी करता हूँ क्योंकि बाय डिफॉल्ट वो लोकल होस्ट जोड़ लेगा इतना, और फिर कॉमा दे दूंगा। यूआरएल हो गया। अब हमें क्या, क्या करना है, अब मैं कुछ नहीं करूँगा, एस यू सी सक्सेस, सीधा यहाँ पे एक मेथड कॉल किया मैं। ये सक्सेस क्या है, कॉल बैक फंक्शन है, और सक्सेस के पैरामीटर में आर ई एस लिख दूंगा मैं, और इसी को मैं कंसोल डॉट लॉग में यहाँ पे प्रिंट कर दूंगा, आर ई एस लिख करके ऐसे कर दें प्रिंट। यहाँ पे कॉल हो गया है। रन करके देखते हैं अपना प्रोग्राम क्या एरर आता है या फिर चलता है। रन कर दिया, कंट्रोल शिफ्ट आई दबा रहा हूँ मैं और देख रहा हूँ, तो ये देखो आ गया यहाँ पे डेटा, यहाँ पे हमारा आ चुका है। अब मैं समझाता हूँ आपको, यहाँ से लेकर के यहाँ तक यही सिर्फ जितना पार्ट मैं सेलेक्ट किया हूँ ना, सिर्फ इतना ही पार्ट एजेक्स का था। एजेक्स में और भी चीज़ें लिखा जाता है, लोडर वगैरह कैसे दिखाना है, वेटिंग कैसे लिखाना है वेब पेजेस में, वो सब कुछ एजेक्स के जरिए होता है। लेकिन अभी नया नया तुरंत मैं कोड लिखा हूँ, इसलिए मैंने बहुत शॉर्टली कोड लिखा है, इतने में हमारा काम चल जा रहा है अभी। तो जब हम प्रोजेक्ट बनाएंगे तो एजेक्स का कोड लंबा चौड़ा और इसमें चीज़ें लिखा जाएगा, लेकिन अभी हमारा इससे काम चल जाएगा, हम इतना ही लिखेंगे। अब हो गया। अब देखो क्या कर रहा है एजेक्स हमारा, एजेक्स कॉल कर रहा है इस PHP URL को, इस यूआरएल को हिट कर रहा है। तो इस यूआरएल को हिट करने से क्या आता है, ये वाला डेटा आता है, यही डेटा आता है ना। तो यही सेम डेटा यहाँ पे कंसोल में प्रिंट किया गया है, यदि आप देख पाओ तो ये डिट्टो डेटा, ये डेटा है यहाँ पे। बात समझ में आ गया आपको। तो इस पेज को, सॉरी, इस यूआरएल को एजेक्स कॉल करता है। जब इस पेज को यूआरएल जो है, सॉरी, एजेक्स जो है इस यूआरएल को जब कॉल करता है तो ये वाला यूआरएल जो आउटपुट देता है वो आउटपुट इस फंक्शन के इस पैरामीटर में आ जाता है। मतलब इस पेज का जो है आउटपुट इस वाले वेरिएबल में आ जाता है, और इसी वेरिएबल को मैंने जब यहाँ पे प्रिंट किया तब हमारा कंसोल में आ गया। लेकिन एक ही केस में इसका आउटपुट इसमें आएगा, यदि सक्सेस होता है तब यहाँ पे आएगा।
सक्सेस के अलावा एरर वगैरह भी होता है। हमें नहीं जानना है अभी कि क्या होता है एरर के बारे में, कोई मतलब नहीं है जान के अभी, मैं बताऊंगा आपको लेटर ऑन। आपको मैंने बताया था जावा स्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट के बारे में, तो मैं यहाँ पे लेट एक वेरिएबल बनाता हूँ स्टूडेंट नाम से, स्टूडेंट्स नाम से, और यहाँ पे लिखता हूँ जेसन डॉट पार्स, पार्स मैंने लिखा और मैं यहाँ पे लिख दूंगा आर एस रिस्पॉन्स। क्या मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे, ये तो जेसन के फॉर्मेट है में है, जेसन के फॉर्मेट को हम वेब, वेब पेजेस में नहीं दिखा पाएंगे डायरेक्ट, तो इस जेसन को हम क्या करेंगे कि इसको हम जावा स्क्रिप्ट के ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करेंगे। तो जेसन डॉट पार्स मेथड इसको जावा स्क्रिप्ट में कन्वर्ट करके स्टूडेंट वेरिएबल में रख देगा। और फिर मैं जब यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग करता हूँ तो ऐसे, और तो ये देखो ऑब्जेक्ट के फॉर्म में आ गया। ऑब्जेक्ट का एरे है यहाँ पे, कई सारे स्टूडेंट है ना हमारे पास, तो ये देखो ये एक ऑब्जेक्ट है, ये दूसरा ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट का एरे बनाया गया है। आप लोग याद करो कि मैं ऑब्जेक्ट का एरे का मैं प्रैक्टिस करा रहा था आप लोग से जावा स्क्रिप्ट का, तो वही हमें अभी काम आने वाला है। लूप वगैरह चला के कंसोल में तो हम प्रिंट कर ही सकते हैं, लेकिन हमें कहाँ प्रिंट करना है, इस जगह पे। कैसे प्रिंट होगा, इसको मैं यहाँ से कट कर रहा हूँ अब, और मैं अब क्या करूँगा, मैं इसको फॉर लूप चला करके भी डेटा प्रिंट कर सकता हूँ, लेकिन मैं फॉर लूप नहीं चलाऊंगा, मैं फॉर ईच लूप का इस्तेमाल करूंगा। फॉर लूप तो आप जानते हो, dot for each, E A C H, for each लिखा, और यहाँ पे F U N C T I O N function ऐसे इस तरह से हो गया। और यहाँ पे लिख देता हूँ मैं स्टूडेंट, ध्यान रहे ये स्टूडेंट्स है और ये स्टूडेंट है। अब इसी को मैं यहाँ पे कंसोल में प्रिंट कर रहा हूँ, कंसोल डॉट लॉग और स्टूडेंट को मैंने प्रिंट कर दिया। अब देखते हैं क्या होता है। अब ये देखो एक एक स्टूडेंट बारी बारी से प्रिंट हो रहा है। अब यहाँ पे स्टूडेंट डॉट मैं यदि नेम कर दूँ ना तो स्टूडेंट का नेम प्रिंट हो जाएगा। देखो पूरा नेम प्रिंट हो गया। नेम के बाद क्लास करूंगा तो क्लास हो जाएगा। क्लास में किया तो देखो बीसीए फाइनल नौ बार आउटपुट आया है। मोबाइल नंबर कर दूंगा B I L E mobile कर दूंगा तो मोबाइल नंबर आ जाएगा। ये देखो आ गया। तो हमें इसी डेटा को अब एच टी एम एल में प्रिंट करना है। कैसे करेंगे, बहुत आसान, आप देखो अब कैसे प्रिंट होगा। मैं क्या करूँगा, सबसे पहले लेट नाम का वेरिएबल बनाता हूँ एच टी एम एल नाम से, और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, बैकटिक का साइन दे रहा हूँ मैं, और यहाँ पे मैं एंटर मार दिया। मैं इकमा इक्स छोड़ो, मैं क्या बता रहा हूँ, सीधा मैंने पेस्ट कर दिया। ओ नो, कोई बात नहीं, मैं स्टूडेंट को कॉपी किया था तो मेरा एच टी एम एल वाला विंडोज वी, विंडोज वी दबाया तो ये सारा क्लिपबोर्ड का लिस्ट आ रहा है। मैं इसी को पेस्ट कर रहा हूँ यहाँ पे, अब पेस्ट कर दिया। मुझे यहाँ पे डेटा चाहिए तो मैं हटाऊंगा, डॉलर लिखूंगा और करली ब्रेसेस लिखूंगा, और मुझे पहले वाले में क्या चाहिए, स्टूडेंट का नेम चाहिए, नेम, और मैं इसी को कॉपी पेस्ट मार देता हूँ इधर, ऐसे ऐसे। यहाँ पे ऊपर मैं देख लेता हूँ कि मैंने, ये देखो, सबसे पहले नेम प्रिंट किया हूँ, क्लास प्रिंट किया हूँ, मोबाइल प्रिंट किया हूँ। तो नेम क्लास मोबाइल हो गया। ये बैकटिक का साइन जो है ना, ये हटने ना पाए, देख लो आप। और मैं इसको यहाँ पे ऐसे कर दूंगा, कॉन्केटिनेट कर रहा हूँ पे मैं यहाँ पे ऐसे करके। अब इतना होने के बाद मैं क्या करूँगा, आप देखो, इसको मैं करूँगा डिलीट, डिलीट कर दिया। अब जितने बार लूप चलेगा, नहीं मुझे इसको यहाँ नहीं बनाना चाहिए, मैं यहाँ पे बनाता हूँ वेरिएबल, और यहाँ पे एम्प्टी स्ट्रिंग असाइन करके छोड़ देता हूँ, और यहाँ पे मैं ऐसे कर दूंगा। जितने बार लूप चलेगा उतने बार इस तरह का एच टी एम एल क्रिएट होगा, और ने, स्टूडेंट नेम के जगह पे नेम आ जाएगा, स्टूडेंट क्लास की जगह पे क्लास आएगा, मोबाइल नंबर की जगह पे मोबाइल नंबर आ जाएगा, और उतने बार एच टी एम एल बंद करके इसमें असाइन होता जाएगा। बात समझ में आ गया? आप कहोगे कि पुराना वैल्यू तो हट जाएगा, मैंने बराबर का साइन दिया है, हटेगा नहीं, कॉन्केटिनेट होगा, जुड़ेगा। अब मैं क्या करता हूँ, मुझे कहाँ प्रिंट करना है, तो इस टी बॉडी के अंदर में प्रिंट करना है। तो मैं यहाँ पे आईडी लिखता हूँ और आईडी में मैं क्या दे दूंगा, डेटा। मेरे को इस ये जो टैग दिख रहा है ना, इसी टैग के अंदर मुझे डेटा दिखाना है। तो इसका मैंने आईडी बता दिया डेटा। अब मैं आ रहा हूँ फिर से नीचे, ये लूप खत्म हो रहा है यहाँ पे।
ये लूप जो है ख़त्म हो रहा है। यहाँ पे मैं लूप के जस्ट बाहर लिखता हूँ document dot get element by ID, ID और यहाँ पे कर देता हूँ data dot inner H T M L. जैसे ही मैं इतना लाइन लिखा, जैसे ही मैं इतना लाइन लिखा तो ये मेरा सिलेक्ट हो गया, ठीक। अब इसके अंदर मुझे जाना है, यहाँ पे जाना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे लिखना पड़ेगा डॉट इनर फिर H T M L, H T M L dot H T M L लिखते, इनर एच टी एम एल हम लिखेंगे तो इनर एच टी एम एल का मतलब कि टैग के बीच वाला हिस्सा। अब इनर एच टी एम एल में मैं क्या करूँगा, असाइन कर दूंगा एच टी एम एल को। देखते हैं हमारा काम होता है कि नहीं। देखो डेटा प्रिंट हो गया, प्रिंट हो गया डेटा, हमारा एजेक्स जो है सक्सेसफुली कॉल, कॉल हो गया। मैं इसको थोड़ी देर के लिए हटा देता हूँ, कमेंट आउट करता हूँ, सेव, और ये देखो नई डेटा आ रहा है। यहाँ पे मैं कंसोल पे आके पेस्ट किया, ये तो कह रहा है कि हम पेस्ट होने ही नहीं देंगे, ये मज़ा नहीं आएगा। Warning, don't paste code into developer tool console, type to allow pasting और कंप्यूटर टेक आइडेंटिफाई। बड़ा सिक्योरिटी बढ़ गया है। तो गेट स्टूडेंट नाम का फंक्शन है, गेट स्टूडेंट, मैं ये लिखा, एंटर मारा, जैसे ही मेथड कॉल किया है तुरंत डेटा आ गया मेरा। तो इसी तरह से एजेक्स का कॉलिंग किया जाता है। मैं आपको पूरा कोड दिखा देता हूँ एक बार। एजेक्स का सिर्फ इतना कोड है हमारा। अब ये पूरा फंक्शन कॉल हुआ है और ये स्टूडेंट को जो मैं कमेंट किया था इसको मैं अनकमेंट कर देता हूँ। ऊपर चलता हूँ मैं, इसमें मैंने डेटा लिखा है यहाँ पे, ये चीज़ें, और ये कोड है पूरा हमारा बॉडी का। ये स्टूडेंट में मैं आता हूँ और यहाँ पे ये कोड मैंने लिखा है, बस इतना ही कोड है। एक चीज़ मैं और बता दूँ, बताने से पहले मैं समय देख लेता हूँ। समय 21 मिनट हो चुका है। छोटा छोटा सा चीज़ें बता देता हूँ मैं। आप देखो कि मैंने क्या किया है, देखो आप।
मैंने क्या किया हुआ है कि मैं लूप चला करके जावा स्क्रिप्ट के थ्रू यहाँ पे मैं एच टी एम एल प्रिपेयर कर रहा हूँ, मतलब ये T R T D column row जो है यहाँ पे मैं तैयार कर रहा हूँ और उसको फिर डायरेक्टली दिखा दे रहा हूँ टेबल में। यहाँ पे भाई डेटा से मैंने टी हेड को सेलेक्ट कर दिया, टी टेबल बॉडी को सेलेक्ट किया और एच टी एम एल को टेबल उसमें असाइन कर दिया इनर एच टी एम एल में। समझ रहे हो बात? लेकिन यही चीज़ें, यही प्रिपरेशन मैं चाहता तो PHP के थ्रू भी कर सकता था। PHP के थ्रू करता और उस रिस्पॉन्स में पूरा एच टी एम एल आ जाता और सीधा इस एच टी एम एल को मैं यहाँ पे पुट कर देता और यहाँ पे असाइन होकर दिखने लगता। लेकिन यदि मैं PHP में प्रिपेयर करता तो मेरा सर्वर में मेमोरी एलोकेशन होता, सर्वर का मेमोरी कंजप्शन बढ़ता। लेकिन मैंने जेएस के थ्रू जब प्रिपेयर किया है तो क्लाइंट के कंप्यूटर का जो है मेमोरी एलोकेशन होगा। मेमोरी कंजप्शन किसका होगा? ब्राउज़र का होगा। तो ब्राउज़र का हो, सारे अलग-अलग ब्राउज़र में अलग-अलग मेमोरी कंजप्शन होगा, हमें क्या दिक्कत है। लेकिन हमारा सर्वर एक है, सर्वर में अब सभी यूज़र के लिए मेमोरी एलोकेट करेंगे, जगह कम पड़ेगा। हमें रैम की, रैम का बचत करना है और रैम की मैनेजमेंट भी करना है। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। कोशिश किया है मैंने इजीली तरीके से समझाने का। बाकी मिलते हैं अगले एपिसोड में।